हैलो फ्रेंज, वीडियो बहुत दिनों के बाद आई है लेकिन आपके बहुत ज़्यादा काम आईगी ये वाली जो वीडियो है क्योंकि इसमें आपको शारे आइडियाज नए मिलेंगे और आपके बहुत ज़्यादा काम भी आएंगे तो हमारे पास देखे इस तरह की जो बेकार समान होते हैं हम उन्हें बेकार समझ कर फेंग देते हैं या फिर कहीं पर रख देते हैं इससे घर में और भी ज़्यादा भीड होने लगती है और हमारा घर ओर्गनाइज भी नहीं लगता है तो आज इनी चीजों को हम यूज करके अपने पूरे घर को ओर्गनाइज करेंगे तो दिखी मैंने लिया है डबल साड़ेट टेप और इसको हम लगाएंगे कीचन में और कीचन में देखी जहां पर टाइल्स लगी होती है वहीं पर आपको ये लगाना है तो पहले मैं अच्छे से इसको पोँच लेती हूँ जो भी थोड़े बहुत दाग दबे लगे हुए हैं या फिर साफ नहीं है तो अच्छे से इसको पोँच लेना है पोँचने के बाद आपको लेना है डबल साइडे टेप और इस तरह से आपको यहां पे लगा देना है आप इसको अपने इसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो तो यहां मैंने देखी इतना लिया है जिसे की एक बिलान के इसाब से यह हमने ले लिया है अब हमारे पास देखी जो चाकू होते हैं हमें बार बार में चाहिए होते हैं कहीं पर भी हम रख देते हैं तो यह मिलते नहीं है इससे हमें टाइम भी लगता है और परेशानी भी होती है तो करना क्या है देखिए आपको ये लगा के इसका जो भी रेफर है अटा देना है अटाने के बाद जो भी आपके पास चाकू है वो आप इसके उपर एके करके लगा दीजे पर इस बहुती बढ़िया तरीका है और इस तरह से देखिए हम जब कीजन में लगाएंगे तो ये हमारे सामने रहेंगे और जड़ से हम इसको देखिए इस तरह से लगा देंगे तो जितने भी हमारे पास चाकू है वो हम एके करके इसके उपर इस तरह से लगाएंगे लगाने के बाद देखिए जब भी हमें निकालेंगे और यूज़ करके फिर से इसको यहां पे लगा देंगे तो बहुत ही बढ़िया सा हमारा देखिए एक यह चाकू होल्डर बनके तयार है छोटा सा स्टेंड और इस तरह की स्टेंड हम मार्केर से लेके आते हैं तो बहुत जादा पेसे लगते हैं और यह हमारा बहुत ही प्यारा सा बनके तयार है अगर आपको यह आडिया पसंद आया हो तो जरूर इसको ट्राय करिएगा तो चलिए देख लेते हमारा अगला यूसपूल आडिया यहां देखिए मैंने एक लिया है बोटल और यह पूराना हो चुका है मतलब खाली हो चुका है ऐसी प इसको पूरा कट कर लेना है कट करने के बाद जो इसका उपर वाला पार्ट है इसको हम क्या करेंगे कि नीचे की साइड में देखिए हमें छोटे-छोटे इस पेच रखे और इसको यहां से कट करना है तो देखिए जैसे मैं वीडियो में कट करी हूँ सेम आपको ऐसे ही कट करना है तो कट होने के बाद अब हमें फिर से इसको बंद करना है तो हमें इजली होगी देखिए तो इसलिए हमने यहां पे इसको उपर की साइड में कट क्या है ताकि हम एक बहुती बड़ियासे बोक्स की तरह इसको यूज करें तो आप चाहे जिससे इस बोटल का यूज कर सकते हूँ जिससे की हमारे कि हमारे पास बहुत इसी सब्जिंदे हां होती है जिनको हमें भोत ठिकते हैं जीसे हारी पत्ति थीं सब्जी जो फोल यह ज्क्ती है तो अब इस तरह से देखे बॉहां होसाई सब्छी नहीं बहुत O कारी मिर्ची को भी डाल सकते हो तो यह आपको बहुत ही ज्यादा पसंद भी आते हैं और इस तरह के देखिए जब हम स्टोर करके अपने फ्रीज में रखेंगे तो बहुत ही बढ़िया यह लगने वाले हैं और कोई भी सब्जी खराब नहीं होगी और इस पेज भी कम होगा और अभी सर्दी आने वाली है तो पाने की हमें जर्वत नहीं होती है उस पाने वाली बोटल की जगर आप यह रख दीजिए इस पेज भी नहीं लेंगे और पूरा फ्रीज आपका एकदम ओर्गनाइज रहीगा तो हैना बहुत ही बढ़िया तरीका जरूर इसको यहां मैंने लिया है फटे हुए पीलो कवर तो देखिए मेरे पास यह फट चुके हैं उपड़ की साइड से और एकदम नया पीलो कवर है कलर भी इसका नहीं गया वा है मजपूत है कपड़ा इसका तो मेरे डोगी है और डोगी क्या है कि अपने जो से इसको फार दिये है थोड़ा बहुत तो इसको में यूज करने वाली हूँ तो इस तरह के देखिए कभी कबार हो जाता है जैसे कि हमारे बेड़ शित तोटती है हम बेड़ते हैं तो किसी वज़ज़ से वो फट जाती है फिर हम उस बेड़ शित का यूज नहीं कर पाते हैं तो आप इस तरह से इसको यूज कर सकते हो जैसे कि मैंने या पर पीलो कवर लिये हैं अब मैं क्या करूंगी इसको पूरे को में जो सिलावा है सारे को निकालूंगी जो भी ये सिली हुई है उस सिलाई को मैं निकाल लेती हूँ दोनों दो कवर मैंने या पर लिये हैं तो मुझे दो कवर की ज जटा के अच्छे से निकालने के बाद मेरे पास देखिए यह वाले जो पिलो होते हैं जिसे कि हम नया पिलो लेके आते हैं और सिधा ही जो बड़िया वाला कवर होता है बेरशिट के साथ वाला वह हम लगाते हैं जिससे क्या होता है यह वाइट वाले जो पिलो कवर आते हैं इसको हम दो भी नहीं सकते और खराब हो जाते हैं जिसे कि रूई के हो या फिर रेसम के कुछ भी अलग लग तरीके कि ये आजकल पिलो आते हैं तो उसको हम सिधा ही वो cover लगाते हैं तो खराब हो जाते हैं तो आप देखे जो waste कपड़ा होता है जैसे कि हम use नहीं कर पाते हैं तो उसको आप इस तरह से बहुती बढ़िया एक cover बना लीजे तो पूरा को मैंने पहले सिलाई निकाली है फिर अच्य से सेट कर लिया है और इसके बराबर हम इसको cut करेंगे तो मैंने देखी पहले नाप लिया है फिर इसको double करके उपर रखे फिर इसकी cutting की है दो दो अंगूली मैंने extra इसको रखा है फिर उपर नीचे और side में यहां मैंने देखी इसको cut कर लिया है cut होने के बाद हमें क्या करना है कि इसको उल्टा रखना है देखी इस तरह से फिर हमें दोनों साइड में इसको sealना है तो देखे sealना की side में है उपर का जो part है वो हमें खुला रखना है और दोनों साइड में यहां पे हम सील लेती हैं और उपर का खुला रखें तो चलिए यहां मैंने सील लिया है सीलने के बाद करना क्या है कि इसको हम करेंगे सीधा तो फ्रेंड्स मैंने इस तरह के दो कवर बनाए हैं और बहुती यह मेरे काम आ रहे हैं तो अब देखिए मैं इसको इस तरह से पहना लूँगी तो यह मैं बना रही थी इसलिए मैंने आपको शेर किया ताकि क्या है कि आप भी इस तरह की जो पुराने कपड़े होते हैं बेकार समझकर हम फेंग देते हैं तो आप देखे इस तरह से उनको यूज कर सकते हो तो यहां मैंने सीधा करके जो भी मेरा पीलो था वो मैंने इसके अंदर डाल दिया है तो फ्रेंज इससे ये होगा कि देखे अच्छे से इसको हमें पेक करना है कोई भी हम इसका पार्ट ओपन नहीं रखेंगे यहां मैंने देखे क्या किया है कि उपर की साइड में अच्छे से देखे आप देख सकते हो कितना बड़िया से यह कवर हुआ है और अब देखे जो भी उपर वाला मैंने खुला रखाता पार्ट उसको मैं अच्छे से सीलूंगी और मसिन से हमें नहीं सीलना है हाथ वाले जो सुई होती है उसे से हम इसको सीलेंगे ताकि क्या है कि इसका लूग कुछ अच्छा दिखे और में बात ये भी होती है किसी के पास देखे सिलाई मसिन होती है किसी के पास नहीं होती है तो वो भी जिनके पास नहीं है वो भी इस तरह के cover को बना सकते हैं दोनों साइड की जो सिलाई है वो हम हाँ से भी लगा सकते हैं बहुत इजी है ये और देखे मैं इस तरह से इसको सील लेती हूँ तो चलिए मैं पूरे को ये सीलती हूँ फिर आपको बताएंगे कि हमारे जो पीलो है वो कितने बड़िया लग रहे हैं तो देखिए अब आप देख सकते हो दो मेने कवर बनाए हैं और बहुत ही प्यारे लगे हैं जो दो कवर मेरे फट चुके थे पीलो कवर उसी से मेने या पर बनाए हैं तो अगर आपको ये आइडिया पसंद आये हो तो जरूर इसको ट्राइ करिएगा तो चलिए देख लेते हमारा नेक्स्ट वाला आइडिया यहां देखिए मैंने इस तरह की जो बटन वाली पोली थोन होती है मतलब कवर होता है वो लिया है जैसे कि हम ब्रांडेड कपड़े लेके आते हैं टीशिट हो या बन्यान वो इस तरह के पोकेट में आते हैं और यह बहुत ही मजबूत होते हैं तो हमारे पास देखिए जो भी इंपोर्टेंट इस तरह के कार्ड होते हैं फाइल्स होती है वो हम इसमें डाल के रख सकते हैं तो इस तरह से यह बढ़िया से ओर्गनाइज रहेंगे बिल्कुल भी खराब नहीं होंगे तो हैना बहुत ही बढ़िया तरीका जरूर इसको ट्राइ करिएगा तो फ्रेंज अगर आप चैनले पे नए हैं तो फ्रेंज इस तरह के वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर ले तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाबाई